हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल SMII पे। आइए इस वीडियो में बात करते हैं एक डायमंड एंड ज्वेलरी बनाने वाले कंपनी के स्टॉक की, that is deep diamond India. इस स्टॉक में आज lower सर्किट लग चुका है 23% की गिरावट, 4.91% की गिरावट के साथ ये स्टॉक 23.25 के लेवल पे trade करता दिखाई दे रहा है एट 11:53 AM। तो आइए इसका लेटेस्ट डाटा स्टडी कर लेते हैं, मार्केट सेंटिमेंट्स भी देख लेते हैं, देख लेते हैं कि आने वाले टाइम में क्या ट्रेंड्स रह सकते हैं, इंपॉर्टेंट लेवल क्या होंगे। सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर कर दें। दोस्तों सबसे पहले यदि इस स्टॉक की परफॉर्मेंस देखें तो लास्ट फाइव डेज में देखो 28 के राउंड इसका बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ से इस स्टॉक में अब lower सर्किट लगने शुरू हो चुके हैं और 9.88% की गिरावट इस स्टॉक में लास्ट फाइव डेज में हो चुकी है। वन मंथ में देखोगे यदि आप, पहले इस स्टॉक में बहुत ही बुलिश ट्रेंड देखने को मिले हुए थे, लेकिन अब इस स्टॉक में गिरावट भी हो रही है। लोअर सपोर्ट लेवल अब इसका 14 से लेकर 15 के बीच में ही बनता दिखाई दे रहा है। तो इसी लेवल के अराउंड इस स्टॉक ने बुलिश मोमेंटम शो किया था। तो आने वाले टाइम में अब देखना होगा क्या ये स्टॉक इस लेवल को डिफेंड कर पाता है, क्योंकि अब इस स्टॉक में बड़ी गिरावट भी हो चुकी है। क्योंकि जो लोग लोअर लेवल पे इस स्टॉक को खरीद के बैठे हैं वो अपना प्रॉफिट जरूर बुक करना चाहेंगे, तो इसलिए आने वाले टाइम में और भी गिरावट रह सकती है, लेकिन इस लेवल के अराउंड ये स्टॉक आपको सपोर्ट बनाता दिखाई दे सकता है। तो इस लेवल को जरूर नोट करके रखें, क्योंकि सिक्स मंथ में पहले ही इस स्टॉक में 324% के मल्टी बैगर रिटर्न्स बन चुके हैं। शानदार ग्रोथ इस स्टॉक में देखने को मिली हुई है और ये स्टॉक में बहुत ही बुलिश मोमेंटम देखने को मिला हुआ है। वन ईयर में देख लो 1648% के मल्टी बैगर रिटर्न जो है वो बनते दिखाई दे रहे हैं। तो मतलब लास्ट वन ईयर में इस स्टॉक ने 17 टाइम से ज़्यादा ग्रोथ जो है वो दे दी है। तो बहुत ही बुलिश मोमेंटम देखने को मिल रहा है। जबकि फाइव इयर्स में देख लो 1500% से ज़्यादा रिटर्न्स है। मैक्सिमम देख लो, मैक्सिमम भी 1500% से रिटर्न्स है, लेकिन ऐसे नहीं है कि इसमें लीनियर ग्रोथ देखने को मिली हुई है। इस स्टॉक में कभी कंसोलिडेशन भी हुई है, कभी गिरावट हुई है, कभी रैली हुई है, लेकिन हाँ ओवरऑल कंपनी के जो परफॉर्मेंस है बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया है। तो आइए इसका अब टेक्निकल डाटा जो है वो हम स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं कि इसके टेक्निकल्स क्या कह रहे हैं। तो हम आपको ले चलेंगे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की साइट पे, यहाँ पे हम आपको इसका टेक्निकल डाटा भी जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों कंपनी का यदि हम मार्केट कैप देखें तो 74 करोड़ के अराउंड इस कंपनी का मार्केट कैप है। बहुत ही छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप टाइप कंपनी है। इसका यदि वैल्यूएशन देखें तो पीई रेशो भी कोई ज़्यादा नहीं है, 8 के अराउंड है, जबकि प्राइस टू बुक रेशो भी कोई ज़्यादा नहीं है, 1 के अराउंड है। और इसकी आरओई परसेंटेज एक्सेलेंट है, मतलब कंपनी निवेश के लिए एक अच्छी कंपनी है और अब इसकी वैल्यूएशंस भी सही हो गई हैं और fundamentals are looking very very strong. ROE percentage बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही शानदार है। तो दोस्तों ये दोनों फैक्टर जो है कंपनी के वो आप पॉजिटिव हैं, मतलब निवेश के लिए जो है वो इंडिकेशन दे रहे हैं। कंपनी देखो जेम्स, ज्वेलरी एंड वॉचेस बनाने का जो है वो काम करती है।
यदि इस कंपनी के हम लेटेस्ट ट्रेंड चेक करें, इसके पहले जो ना हम नंबर्स आपके साथ जरूर शेयर करना चाहेंगे। दिसंबर क्वार्टर के नंबर इसके आ चुके हैं और यहाँ पे देखो रेवेन्यू में नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला है। सितंबर 22 में कंपनी का जो रेवेन्यू था 2.87 था मिलियंस में, जबकि दिसंबर में ये 1.50 रह गया है। मतलब रेवेन्यू में नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। यदि हम नेट प्रॉफिट देखें, जहाँ पे जरूर अच्छा इजाफा हो चुका है क्योंकि इसके मार्जिन बढ़ गए हैं। ओपीएम देखो 19.93 से बढ़कर 58.92 हो गए हैं। नेट एनपीएम देख लो, यहाँ पे भी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। मतलब कंपनी के मार्जिन भी इंप्रूवमेंट शो कर रहे हैं, जबकि कंपनीज के नेट प्रॉफिट में भी इजाफा हो गया है। तो ओवरऑल मिक्स टाइप का ट्रेंड है, लेकिन सेल्स वॉल्यूम रिड्यूस हो गए हैं। लेकिन अब इस स्टॉक में मार्केट सेंटिमेंट्स नेगेटिव हैं क्योंकि कोई भी बायर इस स्टॉक में नहीं है, सेलर बहुत ही ज़्यादा हैं। तो सेलर इस स्टॉक में लाइन लगा के बैठे हैं, लेकिन आगे कोई बायर नहीं मिल रहा है। Forty three lakh fifty five thousand six hundred forty seven के अराउंड इस स्टॉक में सेल की क्वांटिटी दिख रही है। दोस्तों इसमें हम देखें यदि आज डिलीवरी का डाटा तो 100% इस स्टॉक में अकमुलेशन भी दिख रही है, जितना माल बेचा जा रहा है साथ के साथ बीच में उठाया भी जा रहा है। तो एक इसका जो प्लस पॉइंट है दोस्तों, फंडामेंटल कंपनी के स्ट्रॉन्ग है, लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छी कंपनी है और इसकी वैल्यूएशंस अब बहुत ही सही होती दिखाई दे रही हैं। तो इसलिए आप इस स्टॉक में धीरे-धीरे करके अकमुलेशन करें, लेकिन नहीं एस लेवल पे अभी एंट्री मत करें। जो हमने आपको लेवल बताए हैं 14 से लेके 15 के बीच में इसका बड़ा सपोर्ट जोन निकल कर आ रहा है, उस लेवल में आप इंटर करने की कोशिश कर सकते हो। क्योंकि देखो दिसंबर 21 में क्या हुआ था, इसका रेवेन्यू पहले बढ़ रहा था। दिसंबर 21 के कंपैरेटिवली मार्च 22 में बढ़ा, जून 22 में बढ़ा और फिर आप देख सकते हो सितंबर 22 में भी बढ़ा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, जो दिसंबर क्वार्टर के नंबर्स आए हैं वहाँ पे रिडक्शन हुई है, लेकिन फिर भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे फिर भी ग्रोथ ही देखने को मिली हुई है। प्रॉफिट की बात करें, प्रॉफिट में जरूर इंक्रीजिंग ट्रेंड ही देखने को मिल रहा है। मतलब कंपनी के फंडामेंटल्स कंटिन्यूसली इंप्रूव हो रहे हैं फ्रॉम द लास्ट वन ईयर। यहाँ पे देखो दिसंबर 21 से लेके दिसंबर 22 में तक कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो बढ़ रही है। ये सबसे बड़ा इस कंपनी का प्लस पॉइंट है, इसलिए इस स्टॉक में आप निवेश कर सकते हो। नेटवर्थ भी इस कंपनी का बढ़ता ही दिखाई दे रहा है। तो इसलिए दोस्तों हम आपको यही कहेंगे, जो हमने आपको लेवल्स बताए हैं उसके अराउंड आप इस स्टॉक में अकमुलेशन जो है वो शुरू कर सकते हो। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लो तो प्रमोटर के पास एक बहुत ही बड़ा स्टेक है। प्रमोटर के पास स्टेक देख लो, सॉरी जो रिटेलर है उनका पैसा अब इस कंपनी में बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। नियरली 100% के अराउंड रिटेलर का स्टेक है। प्रमोटर का स्टेक बहुत ही कम हो चुका है, मतलब प्रमोटर अपना माल बेच चुके हैं। दोस्तों प्रमोटर भी कई बार क्या करते हैं कि stock market में गेम खेलते हैं, हर वैल्यूएशन पे अपने स्टॉक को बेच के फिर लोअर लेवल पे स्टॉक स्टॉक में एंट्री करना शुरू कर देते हैं। तो ये आपको थोड़ा समझने की ज़रूरत है। अभी वैल्यूएशन थोड़ी जरूर हाई हैं, इसलिए आप इस स्टॉक में डिप में एंट्री बना सकते हो। अभी हायर लेवल पे इस स्टॉक में जो है थोड़ा वेट कर लें, जो इसके लेवल्स बताए हैं। इवन ये स्टॉक 10 से नीचे भी आपको जाता दिखाई दे सकता है इन द कमिंग टाइम, तो उस टाइम एक सही मौका होगा इस स्टॉक में निवेश बनाने का। लेकिन अभी हायर वैल्यूएशंस पे थोड़ा सा आप वेट करें। पहला इसका सपोर्ट जोन है 14 से लेके 15 के बीच में है, फिर दूसरा इसका जो है वो 10 से नीचे ही सपोर्ट जोन बनता दिखाई दे सकता है। सो थैंक्स अगेन, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। दोस्तों stock market में निवेश करने का एक ही तरीका है, उसके फंडामेंटल चेक करें, उसकी वैल्यूएशन चेक करें और सही मौके का इंतजार करें। पेशेंस रखें, थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करें तो आपका रिस्क प्रोफाइल जहां पे जरूर कम होता दिखाई दे सकता है। सो थैंक्स अगेन, अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा।